हाई वेलकम टू बॉम्बे की बात और जो एक्टर की बॉड़ी होती है वो एक इंस्ट्रूमेंट की तरह होती है दोस्तों तो ये एक इंस्ट्रूमेंट की तरह काम करती है जितना ज्यादा अच्छा वो इंस्ट्रूमेंट काम करेगा आपकी एक्टिंग उतनी ही अच्छी निखर कर सामने आएगी, आज हम Bombay की बात में body language की बात कर रहे हैं दोस्तों, body language यानि शरीर की भाषा, शरीर की अपनी एक अलग भाषा होती है, जो आप मूँ से बोलते हैं, जो मौखिक भाषा होती है, जिसको verbal communication कहते हैं, वो मौखिक भाषा होती है, और जो हमारी body की language होत है, non-verbal communication, तो इस बात को आप ध्यान से सुनें, कि जब हमारी body communicate कर रही है, किसी human beings के साथ, किसी दूसरे human beings के साथ, तो वो एक non-verbal communication कहलाया जाएगा, और non-verbal communication जो होता है, ये होता है हमारे gestures से, ये होता है हमारे facial expressions से, तो जो हमारी body का जो tone है, जो हमारा चलने का तरीका है, वो सारी चीजे इसमें involve होती हैं, दोस्तों जैसा कि मैं अभी आपसे बात कर रहा हूँ मेरे हात कभी इधर जा रहे हैं कभी इधर जा रहे हैं कभी मेरी बहुता हैं वर्क कर रहा है we're Fun अश्रपी निकल घthree तो इस बात को आप समझ लें तो बोड़ी लेंग्वेज का बहुत बड़ा रोल है एक्टिंग के अंदर अम्मान लीजे कि मुझे किसी शराबी के एक्टिंग करनी है तो मैं किसी शराबी को अबसर्व करूगा ना जो शराब नहीं पीता हुआ जो सज्ञन आदमी होगा जेंटलमेन होगा मैं उसको देखकर थोड़े सिखुँगा कि कैसे एक्टिंग करनी है मुझे एक शराबी की तरह एक शराबी को मुझे आपजर्व करना पड़ेगा, मैं किसी मोटर मेकैनिक का अगर रोल कर रहा हूँ, उसके जैसी मुझे एक्टिंग करनी है, तो मैं एक मोटर मेकैनिक को देखूँगा, कि वो कैसे अपनी काड़ी ठीक कर देता है, और कैसे जो है, वो मेकैनिक गिरी जो है वो कैसे करता है, तो वो सारी चीजे मैं कैसी सिखूँगा, मैं observation से सिखूँगा, तो observation पावर का भी यहां बहुत बड़ा रोल है, दोस्तों, अगर आपकी जो body language है, वो आप समझ नहीं पा रहे हैं, कि body language कैसे improve करनी है, कैसे अच्छी करनी है, तो आपको observation पावर पर ध्या देना होगा, आप अपनी observations को बढ़ाईए, आप लोगों को देखिए, लोगों को समझेए, सुशान्त सिंग राजपूत ने धोनी को observe किया होगा, जब उन्होंने MS धोनी film बनाई थी, गनेश गायतोंडे को हम सभी जानते हैं, नवास भाई, नवास भाई ने उस टाइम के गेंग्स्टर्स को अच्छे से observe किया होगा, उनके बारे में पढ़ा होगा, उनके बारे में फिल्में देखी होगी, तब जाकर उन्होंने इतने अच्छे से इस रोल को निभाया था, रणबीर सिंग की अगर हम बात करें, अलाउदिन खिल जी का उन्होंने किरदार जो न जो body language है, उसके बारे में पहले सीखा होगा, समझा होगा, तब जाकर वो इतना अच्छा रोल सिनेमा के बड़े परदे पर निभा पाए, दोस्तों, body language के अंदर एक time वाली भी बात आ जाते है कि 70s के अंदर लोग कैसे थे, या 90s के अंदर लोग कैसे थे, तो और जो आज जो चल रहा है, आज की अगर हम बात करें, current की, तो इस दौर में लोग कैसे जीते हैं, कैसे रहते हैं, कैसे खाते हैं, कैसा रहन सहन है, ये सारी बातें जो हैं, आपको आप जब observe करेंगे, जब सीखेंगे, तो आपका जो body language है, वो अपने आप सही हो जाएगा, दोस्तों, अब जैसे कि कोई एक पुलिस वाला है, तो पुलिस वाला कैसे बात करें, पुलिस वाला रॉब में बात करेंगा, उसकी जो read की हड़ी है, वो सीधी रहेगी हमेशा, क्योंकि वो एक पुलिस वाला है, और जब वो गन लेकर ऐसे जाएगा, तो उसका posture जो है, जो उसके gestures ज जा रहा है, तो ये भी आप कहां से सीखेंगे, आप जब किसी पुलिस वाले को खुद observe करना सीखेंगे, जब खुद observe करेंगे, तभी इस चीज़ को आप सीख सकते हैं दोस्तों, आदी मानव के बारे में आप सभी ने सुना हुआ, आदी मानव क्या करते थे, वो मोखिक भ दोस्तों, वो लोग आपस में ऐसे ही बात कर लेते थे, आप सूचिए कि उनको बोलना भी नहीं आता था, बोलना तो बहुत बात में मनुष्य ने सीखा, जब बहुत बात में जा करकर वो एक मनुष्य बन पाया, उससे पहले वो आदी मानव था, तो आदी मानव जब वो बतायता हूं कि 55% जो हमारा communication होता है human beings के अंदर दो लोगों के बीच जो बात चीत होती है वो हमारी 55% जो है वो body language के जरिये ही होती है 38% जो है communication वो हमारी voice tone के जरिये होता है और 7% जो communication है वो हमारा words के जरिये होता है दोस्तों तो यह एक scientific बात है जो मैं यहां कर रहा हूं लेकिन आपको अगर सरल भाषा में सरल शब्दों में में समझाओं तो एक जो बुढ़ा आदमी है वो हमेशा जुक कर चलेगा उसका जो body का जो posture होगा वो हमेशा जुका हुआ होगा तोड़ा जो इसकी read की हड़ी है वो हमेशा थोड़ी सी जुकी हुई होगी जिसकी age बहुत ज्यादा है 60 पार की मैं यह बात कर रहा हूं 60 या 70 बरस का जो हो चुका है उन बुजर्ग की मैं बात कर रहा हूं और अगर आप किसी गरीब आदमी को देखते हैं तो गरीब आदमी कैसे चलेगा गरीब आदमी हाथ जोड़कर जुक कर चलेगा तनकर तो नहीं चलेगा तन कर कौन चलेगा तन कर वो चलेगा जो मुचों पर ताव देता हो जो अपनी दाड़ी को बार बार खुजलाता हो और जो बहुत रॉबिला इंसान हो जो कोई बदमाश हो जो कोई गुंडा हो कोई गुंडा कैसे चलेगा गुंडा हमेशा तन कर चलेगा और अगर उसने शर्ट पहनी हुई है तो वो अपनी आस्तीनों को बार-बार ऊपर करेगा वो रॉब दिखाने के लिए तो ये उसका body language है दोस्तों तो ये बहुत सरल भाशा में मैंने आपको समझा दिया कि body language क्या होता है दोस्तों आपने रसी पर चलते हुए लोगों को देखा हुआ अब तो ये खेल नहीं होता पहले जो है कुछ लोग ऐसे खेल दिखाने के लिए आते थे गली महलों के अंदर छोटे-छोटे गाउं और क YouTube पर तो भी आपको देख सकते हैं-और की उनका जो balance है PD का वो कैसा बैलेंश वो बना रहे करनी होंगी दोस्तों अपने आपको सबसे अच्छा आप खुद सिखा सकते हैं आप कैमरा के सामने जो है एक्टिंग करिए मोबाइल के सामने आप एक्टिंग करिए और उस वीडियो को आप खुद देखिए कि इसमें क्या कमी थी आपके जो हाथ हैं आपकी जो आखें हैं जो आपकी भों है या आपकी जो तियोरिया है या आपके जो होंट है या आपकी जो जीब है वो कैसा काम कर रही है वो उस डायलोग के हिसाब से क्या वो ठीक है क्या वो अच्छी लग रही है यानि अगर आपको खुद समझ नहीं आ रहा तो आप अपने दोस्तों को दिखाईए आप अपने एक्टर साथियों को दिखाईए उनसे पूछे कि ये मेरा बॉडी लेंग्वेज जो था इस डायलोग के लिए क्या वो सही है इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी दोस्तों लोगों को अच्छे से आपजर्व करने के लिए आपको अपनी आख नाक और कान हमेशा खुली रखनी होगी आपकी आपजर्वेशन अच्छी होने चाहिए एक बात मैं आपको और बतायता हूँ आखिर में जाते जाते कि आप जो बोलते हैं वो माइने नहीं रखता दोस्तों जो आपके डायलोग्स होते हैं वो माइने नहीं रखते आप उस डायलोग को किस तरीकर से बोलते हैं ये माइने रखता है और इसी को एक्टिंग कहते हैं दोस्तों तो आज की बॉम्बे की बात में फिलाल इतना ही बुज़ दीजिए इजाज़त शुक्रिया